विपक्ष अक्सर आरोप लगाता है कि मोदी राज में बेरोजगारी चरम पर है, लेकिन सरकार विपक्ष को अनसुना करती है। ऐसे में अब एक रिपोर्ट सामने आई है जिसने Modi Sarkar के सभी दावों की पोल खोल दी है। साथ ही ये भी बता दिया है कि रोजगार के मामले में Congress शासित प्रदेश की स्थिति ज्यादा अच्छी है। तो क्या कहते हैं आंकड़े, देखिए रिपोर्ट में। Modi Sarkar ने रोजगार देने के बड़े बड़े वादे तो किए थे, लेकिन सरकार के सारे वादे जुमले साबित हुए हैं, जिसका सबूत है वो आंकड़े जो समय समय पर सामने आते रहते हैं। हालांकि विपक्ष तो हमेशा ही Modi Sarkar पर बढ़ती बेरोजगारी को लेकर निशाना साधता रहता है, लेकिन सरकार विपक्ष की बातों पर ध्यान नहीं देती। इतना ही नहीं, विपक्ष का आरोप है कि Modi Sarkar विपक्ष की आवाज दबाने की कोशिश करती है और जनता को मुद्दों से भटकाती है। और आज सरकार की नजरअंदाजी और लापरवाही का नतीजा आंकड़ों के जरिए सामने आ रहा है। Centre for monitoring Indian economy ने जो रिपोर्ट जारी की है, उसके आंकड़ों ने सभी को हैरान कर दिया। ये आंकड़े बताते हैं कि भारत में बेरोजगारी दर नवंबर माह में बढ़कर आठ फीसदी हो गई, जो तीन महीने में सबसे ज्यादा है। पिछले महीने में बेरोजगारी दर सात दशमलव सात सात फीसदी थी। CMIE के आंकड़ों के मुताबिक नवंबर में शहरी बेरोजगारी दर पिछले महीने के सात दशमलव दो एक प्रतिशत से बढ़कर आठ दशमलव नौ छह प्रतिशत पर आ गई, जबकि ग्रामीण बेरोजगारी दर आठ दशमलव शून्य चार प्रतिशत से घटकर सात दशमलव पांच पांच प्रतिशत पर पहुंच गई है। मुंबई बेस्ड CMIE के आंकड़ों पर इकोनॉमिस्ट और पॉलिसी मेकर्स पैनी नजर रखते हैं, क्योंकि सरकार अपने मंथली आंकड़े जारी नहीं करती है। वहीं आंकड़ों के मुताबिक नवंबर महीने में Congress शासित प्रदेश Chhattisgarh में बेरोजगारी दर अब तक के सबसे न्यूनतम स्तर शून्य दशमलव एक प्रतिशत पर पहुंच गई। ये देश भर में सबसे कम बेरोजगारी दर है। वहीं इस महीने में सबसे ज्यादा बेरोजगारी बीजेपी शासित हरियाणा में तीस दशमलव छह प्रतिशत रही, जो Double Engine Sarkar के दावों की पोल खोलती है। इन आंकड़ों ने एक बार फिर Modi Sarkar को कटघरे में खड़ा कर दिया है। db live ki report.